हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का FACT TECH SHAH के एक नए वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे UP Scholarship 2024-25 के status के बारे में कि आपका status kab jari hoga। सबसे पहले ये जान लीजिए कि status होता क्या है, इसमें क्या-क्या चीज़ें दिखती हैं। तो status से आपको मालूम चल जाएगा कि आपका फॉर्म वेरीफाइड होगा या फिर रिजेक्ट होगा। Status में क्या-क्या चीज़ें रहती हैं, तो जो भी सबसे पहले जो status रिलीज होता है आपके कॉलेज लेवल का status रिलीज होता है कि आपके कॉलेज वालों ने आपका जो फॉर्म है उसको फॉरवर्ड किया है या फिर नहीं। मान लीजिए कि यहाँ पे दिख रहा होगा आपको फॉरवर्डेड बाय इंस्टीट्यूट, मान लीजिए कि आपके कॉलेज वाले ने आपका फॉर्म क्या कर दिया, फॉरवर्ड कर दिया। ये आपके प्रीवियस ईयर का है, इसको देख करके आप समझ जाइए और आपके status में किस तरीके से रिलीज होगा और कब रिलीज होगा अभी मैं आपको वो बताऊंगा। फिर किस डेट में फॉरवर्ड किया है वो आपका रहेगा स्टेटस डेट। आपका मैक्सिमम मार्क्स रहेगा, क्योंकि ये आपका जो सीजीपीए फॉर्म वाले बच्चे हैं उनका है तो उनका मैक्सिमम 10 रहता है। आपका नॉर्मल होगा तो आपका यहाँ पे टोटल जो है वो पूर्णांक दिखाएगा और प्राप्त का कितना किया था आपने प्रीवियस ईयर में वो दिखाएगा। फिर आपका देखिए बैक वगैरह लगी थी या फिर नॉर्मली आप पास हुए थे तो पास रहेगा, अगर बैक वगैरह लगी थी प्रमोटेड विथ मार्क्स वगैरह होगा। अटेंडेंस का परसेंटेज जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपके अगर कॉलेज वाले 74.9% अगर कॉलेज वाले करके भेज देते हैं तो इस केस में डायरेक्टली आपका फॉर्म रिजेक्ट होगा, कोई सुनवाई नहीं, कोई करेक्शन का मौका आपको नहीं मिलेगा। तो जो बच्चे खास करके कॉलेज वगैरह नहीं जाते होंगे कॉलेज में जरूर बात कर लेंगे कि सर मेरा अटेंडेंस जो है इतना कर दीजिएगा, 75 प्लस कर दीजिएगा, अदरवाइज आपका फॉर्म क्या हो जाएगा, डायरेक्टली विभाग के द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। जैसे ही कॉलेज वाले 74.9 भी करके अगर आगे की ओर भेज दिए, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भेज दिए, तो आपका फॉर्म डायरेक्टली क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। ये आपका status होता है। तो ये आपके कॉलेज लेवल का status है। कॉलेज क्या क्या करेंगे, कॉलेज आपके आपका जो फॉर्म है फॉरवर्ड करेंगे। फॉरवर्ड करते समय आपका जो भी प्राप्तांक पूर्णांक है और स्टेटस डेट दिखा देगा, आप पास या फिर बैक वगैरह लगी थी और आपके अटेंडेंस का परसेंटेज, ये सारी चीज़ें क्या करेंगे आपके कॉलेज वाले भेज देंगे। जैसे ही कॉलेज वाले भेजेंगे तो आपका फॉर्म डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पहुंचेगा, तो वहां से फिर आपका वेरीफाई, वेरीफाई होगा, बैंक डिटेल्स वगैरह वेरीफाई होंगे और जितने भी आपके डिटेल्स वगैरह है वो वेरीफाइड होंगे। और उसके बाद से आपके मेन status में लिख के आ जाएगा कि योर जो status है करंट status में कि verified recommended by district scholarship committee, यानी कि जो आपका फॉर्म है 100% वेरीफाइड हो गया है। अगर कोई कहीं के वहाँ पे समस्या आती है, आपके फॉर्म में कोई दिक्कत रहती है, तो वहाँ से आपका rejected by district scholarship committee कर दिया जाएगा और रीजन में मेंशन कर दिया जाएगा कि हाँ आपका फॉर्म क्यों रिजेक्ट हो रहा है, इसका रीजन क्या है, आपने जो इनकम सर्टिफिकेट है वो गलत लगा दिया है, आपका जो बैंक अकाउंट डिटेल्स है वो गलत है। अब चूंकि बैंक वाले बात करें बैंक अकाउंट को लेकर के, तो अब आपका जो पैसा आने वाला है आधार बेस्ड से आने वाला है, तो बैंक को लेकर के कोई ज़्यादा समस्या नहीं होती है। वही अगर आपने हाई स्कूल के डिटेल्स वगैरह गलत भर दिए हैं या फिर इंटरमीडिएट के डिटेल्स वगैरह या फिर प्रीवियस ईयर के डिटेल्स वगैरह गलत भर दिए हैं, तो इस तरीके से मार्क्स मिसमैच की समस्या आती है। तो करेक्शन के लिए भी थोड़ी बहुत चीज़ों के लिए जो मार्क्स मिसमैच वगैरह बच्चे वाले बच्चे होंगे उनके लिए करेक्शन का भी मौका मिलता है। ये आपका status होता है। कब status रिलीज होगा इस बार की बात करें तो अगले महीने की बात करें कि दिसंबर की बात करें तो दिसंबर के फर्स्ट वीक सभी का status रिलीज होना चाहिए, क्योंकि देखिए यहाँ पे अभी जो आपका फॉर्म है कई जगह फॉर्म अभी जमा हो रहा है और कई शिफ्ट में आपका फॉर्म फिलअप हो रहा है, तो कई जगह जहाँ पे जमा हो गया है वहां पे कॉलेज वाले क्या करेंगे, धीरे धीरे आप फॉरवर्ड करेंगे। जैसे जैसे कई जगह फॉरवर्ड हो भी गया है, जैसे ही फॉरवर्ड करेंगे और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपके फॉर्म की जांच होगी, जैसे ही आपके फॉर्म की जांच होगी तुरंत आपका status रिलीज हो जाएगा। तो status आपको देखते रहना है कि हाँ आपका फॉर्म वेरीफाइड हुआ है या फिर रिजेक्ट हुआ है या फिर पेंडिंग में पड़ा हुआ है। आपके status में दिखा देगा कि आपका मार्क्स मिसमैच है या फिर ये समस्या है, तो उस हिसाब से क्या करेंगे, करेक्शन की डेट पे आप करेक्शन कराएंगे। जो भी आपकी कैटेगरी होगी, कास्ट कैटेगरी होगी, जो भी आपका कोर्स होगा, क्लास होगा, उस हिसाब से करेक्शन की डेट सबकी अलग अलग है। तो उसके बाद से आप स्टेटस देख करके आपको अगर स्टेटस में गड़बड़ी पाई जाती है, गड़बड़ होता है स्टेटस आप अगर आप, अगर आपका, तो उस हिसाब से आपको करेक्शन वगैरह भी कराना होगा। तो सारी अपडेट आपको यहाँ से मिलती रहेगी। सभी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करेंगे और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करेंगे। देखिए अगले मंथ की बात करें, दिसंबर में फर्स्ट वीक के आसपास या फिर सेकेंड वीक तक आपका स्टेटस वगैरह, सभी बच्चों का स्टेटस वगैरह रिलीज होगा। तो स्टेटस आप सभी स्टूडेंट को जरूर चेक करना है। नॉर्मल सा चेक करने का प्रोसेस होता है, वो भी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, बता दूंगा कि इस बार का आपका चेक करने का प्रोसेस क्या है। I hope ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।